ब्रोकर्स, शेयर ब्रोकर्स, ये एंटिटी जो होती है ये फंड मैनेजर ने दिए हुए ऑर्डर को, शेयर खरीदने या बेचने के ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने के लिए बने होते हैं। ये एक्सटर्नल लोग होते हैं जो म्यूचुअल फंड अपॉइंट करता है। ये ब्रोकर्स का काम होता है कि फंड मैनेजर ने शेयर खरीदने बोला है तो खरीदना है, शेयर बेचने बोला है तो बेचना है। तो ये सारी एंटिटीज मिलके म्यूचुअल फंड चलाते हैं। एक बार फास्ट रिकैप करेंगे। कस्टोडियन का काम होता है safe keeping of securities. RNT agent का काम होता है keep and service the investors record. Banks का काम होता है collection of payment, collection and payment of the funds. Auditor का काम होता है audit schemes account. Fund accountant का काम होता है एनएवी कैलकुलेशन करना। डिस्ट्रीब्यूटर का काम होता है इन्वेस्टर से पैसे लाना। और ब्रोकर्स का काम होता है फंड मैनेजर ने दिए हुए ऑर्डर को एक्सचेंज में एग्जीक्यूट करना। तो इतनी सारी एंटिटीज़ होती है, ये सब मिलके म्यूचुअल फंड चलाते हैं। और ये सारी एंटिटीज़ होती है ये फीस लेके काम करती है। और ये सारी एंटिटीज़ जो है, ये सभी एंटिटीज़ सेबी रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है, तभी इनको म्यूचुअल फंड में अपॉइंट किया जाता है।